हेलो दोस्तों, मैं आप लोग को इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप लोग किस तरीके से अपने लैपटॉप में एसएसडी अपग्रेड कर सकते हैं। जैसे कि ये मेरे पास लैपटॉप है H P notebook fifteen S F R double zero four T U ऐसा करके लैपटॉप है। इसमें मैं अभी एसएसडी इंस्टॉल करने वाला हूँ, लगाने वाला हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं ये लैपटॉप में इस तरीके का अगर आपका लैपटॉप है तो आप लोग भी इस तरीके से कुछ ओपन कर सकते हैं। जैसे कि ये जो दोनों साइड रबर लगा हुआ है, आगे और पीछे साइड दोनों साइड रब, नीचे और ऊपर दोनों साइड रबर लगा हुआ है और उसके नीचे आप लोग को स्क्रू मिलेगा। देखिए यहाँ पे एक पे तो रबर था ही नहीं, दूसरे पे भी है तो दूसरे पे रबर लगा हुआ है, स्क्रू लगा हुआ है। इसमें क्या प्रॉब्लम आ रहा था कि हार्ड ड्राइव शो नहीं कर रहा है और डिटेक्ट भी नहीं कर रहा है जो एसएसडी है इसमें, तो इसके वजह से मैं इसको अपग्रेड कर रहा हूँ अपग्रेड कर रहा हूँ जैसे कि चेंज कर रहा हूँ, रिप्लेस कर रहा हूँ, क्योंकि एसएसडी में प्रॉब्लम है। जो इस लैपटॉप में एसएसडी है उसमें प्रॉब्लम आ रहा है। इसके लिए मैंने नया एसएसडी लिया और उसकी जगह पे रिप्लेस करेंगे। और स्क्रू ध्यान रखेंगे तो इसका स्क्रू आगे साइड का कुछ अलग है और पीछे साइड का कुछ अलग स्क्रू है, तो स्क्रू ध्यान में रखेंगे कौन कौन कैसा स्क्रू है। ये देखिए तीन स्क्रू निकला पीछे साइड से। इसको ओपन करेंगे ऐसा। इस लैपटॉप में मेरे को ऐसा प्रॉब्लम आया कि विंडोज़ ऑटोमेटिक बूट नहीं हो रहा है, विंडोज़ ओपन नहीं हो रहा है और वहाँ पे एरर आ जा रहा है बूट डिवाइस not found करके। अगर आप लोग भी चाहते कि आपके लैपटॉप के बारे में मैं बताऊं कि आपके लैपटॉप में कौन सा एसएसडी लगेगा, कौन सा हार्ड ड्राइव लगेगा, कितने जीबी तक अपग्रेड कर सकते हैं, या रैम कौन सा लगेगा और कितने स्लॉट हैं, मैक्सिमम कितने जीबी रैम बढ़ा सकते हैं, अगर आप चाहते तो आप लोग नीचे कमेंट में ज़रूर बताएंगे। मेरी एक वेबसाइट है हिंदी इन्फॉर्मेशन डॉट इन करके है, उस वेबसाइट पे मैं ये सब शेयर करता हूँ नॉलेज कि आपके लैपटॉप में कौन कौन सा एसएसडी लगेगा, कौन सा रैम लगेगा, मैक्सिमम कितना लगेगा। हिंदी इन्फॉर्मेशन डॉट इन पर ज़रूर जाएं। अगर आप आपका लैपटॉप के बारे में वहाँ इन्फॉर्मेशन नहीं मिलता तो आप यहाँ पे कमेंट कर सकते हैं, तो मैं आपके लैपटॉप के बारे में भी बता सकता हूँ, क्योंकि मैं एक जगह काम करता हूँ और हमेशा मुझे वीडियो बनाने का मौका नहीं मिलता। जब भी अगर कोई रहता नहीं है तो मैं वीडियो बना लेता हूँ, तो यूट्यूब पे भी अपलोड करता हूँ। अगर बट बहुत सारे जगह ऐसे हैं कि बहुत ऐसा लैपटॉप है जिसका मैं वीडियो नहीं बना सकता, परमिशन नहीं है उसका, तो कस्टमर लोग का ये लैपटॉप रहता है, तो इसके लिए जो मैं वीडियो नहीं बना पाता उस उसका डिटेल्स मैं हिंदी इन्फॉर्मेशन डॉट इन पे टेक्स्ट के रूप में मैं शेयर करता हूँ, क्या कैसा है लैपटॉप कैसा है और उसमें Ram कितना लगेगा, एस एस डी कौन सी लगेगी। देखिए, अगर इस तरीके से प्लास्टिक आपके पास है तो अच्छा है, अगर नहीं है तो आप प्लास्टिक किसी तरीके से ऐसा बना लेंगे। अगर प्लास्टिक से प्लास्टिक ओपन करेंगे तो कहीं पे स्क्रैच नहीं आएगा आपके लैपटॉप में। ये देखिए, ये एस एस डी में प्रॉब्लम आ रहा था, इसको मैंने दूसरे वीडियो में डायग्नोस भी किया है, इसको मैंने दूसरे वीडियो में डायग्नोस किया है कि इस लैपटॉप इस एस एस डी में प्रॉब्लम है। अभी इस एस एस डी की जगह पे मैं दूसरा एस एस डी लगाऊंगा, नया एस एस डी। तो इस तरीके से आप लोग भी अपना एस एस डी अपग्रेड कर सकते हैं। मैक्सिमम आप टू टी बी तक का एस एस डी लगा सकते हैं। और जो इसमें एस एस डी लगेगी वो M point two N V M E generation three का लगा सकते हैं। जैसे कि मैं आपको नज़दीक से दिखा देता हूँ इसका कॉन्फ़िगरेशन क्या है और जो पुराना है, पुराने का और नए का दोनों का मैं दिखाता हूँ आपको। ये देखिए कुछ इस तरीके से है। ये पाँच सौ जी बी का मैं किंगस्टन का है नया वाला, और ये कितने जी बी का है, पाँच सौ बारह जी बी का ये है, इंटेल का है। आप जो भी मर्जी कोई भी कंपनी ले लो, कोई भी कंपनी ले लो, उसका फॉर्म फैक्टर जो है two double two eight zero करके है, और इसका कॉन्फ़िगरेशन है M point two N V M E. तो आप टू टी बी तक का लगा सकते हैं, जैसे कि मैंने लगा दिया। इसमें Ram जो लगेगी वो इसमें दो स्लॉट हैं, तो आप एक स्लॉट पे सोलह जी बी तक का अपग्रेड कर सकते हैं। जैसे कि अभी इस लैपटॉप में चार जी बी का Ram है, फोर जी बी का Ram है, तो आप इसमें बत्तीस जी बी मैक्सिमम बत्तीस जी बी अपग्रेड कर सकते हैं Ram. अगर आपको अपग्रेड करना है तो बत्तीस जी बी तक अपग्रेड कर सकते हैं, एक स्लॉट में सोलह जी बी का Ram हो, हो सकता है। और इसकी जो इसका जो स्पीड है Ram का वो two triple six megahertz की है। इस तरीके से बंद कर देंगे।
मैं अभी आप लोग को दिखाता हूँ और एसएसडी को चेक करके भी दिखाता हूँ कि एसएसडी सही है या नहीं है। जो मैंने नया एसएसडी लगाया वो क्या सही है कि नहीं है, डायग्नोस करेंगे अभी, क्योंकि जो पुराना एसएसडी था उसको मैंने डायग्नोस किया था, उसमें फेल दिखा रहा था, इसके लिए मैं एसएसडी चेंज कर रहा हूँ। और वो पुराना एसएसडी वो डिटेक्ट नहीं हो रहा था, बायोस में भी नहीं दिखा रहा था। तो अभी मैंने चार्जर लगा दिया है और ऑन करूँगा अभी। अगर आपका डायग्नोस आपको डायग्नोस करना है तो इसके बटन से डायग्नोस कर सकते हैं। वैसे कि इसमें अभी ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, इसके लिए ऐसा इंटरफेस आता है। अगर आपके एसएसडी में इंटर वो विंडोज़ इंस्टॉल नहीं है तो आपको कुछ इस तरीके से इंटरफेस दिखाई देगा, बूटेबल डिवाइस not found करके ऐसा दिखाई देगा। तो आप एफ टू प्रेस करेंगे डायग्नोस करने के लिए। यहाँ से आप मेमोरी मतलब RAM, hard drive, storage, motherboard, processor, कुछ भी आपको जिस पे लगता है कि आपको कुछ प्रॉब्लम हो सकता है तो आप वहाँ से डायग्नोस करके पता कर सकते हैं। ये देखिए मैंने डायग्नोस पे लगा दिया है, अभी यहाँ पे पता चलेगा। जैसे कि शॉर्ट इस स्मार्ट चेक करके होता है, वो पास करके दिखा रहा है। और यहाँ पे जैसे मैं चेक करने के लिए जा रहा था तो नौ यहाँ पे फेल करके आ जा रहा था या हार्ड ड्राइव not install करके दिखा रहा था। ये देखिए मैंने यहाँ पे डायग्नोस लगाया नया वाला एसएसडी लगा के, तो यहाँ पे दोनों दोनों पास्ट करके दिखा रहा है, मतलब कि मेरा एसएसडी अभी जो नया लगाया है वो एकदम बिल्कुल सही है। ओके, इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.